हलो फ्रेंड्स मैं हूं कविता और आपका स्वाधत है मेरे किचन में आज मैं बनाने जारे हूं सिंपल चिकन करी आज की इस चिकन करी को मैं कड़ाई में बनाऊंगी और बहुत ही इजी तरीके से जिससे कि आपको बनाने में बहुत ही आसानी होगी अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए आज है सिंपल और इजी चिकन करी की रेसिपी को शुरू करते हैं सिंपल चिकन करी बनाने के लिए मैंने लिया 600 ग्राम चिकन इसके मैंने छोटे टुकडे करवाए हैं और इसे मैंने पहले से धोके रखा है आप चाहे तो बड़े पिसेज यूज कर सकते हैं चाहर मीडियम साइज के प्याच कटे हुए तीन इंच अद्रक कटा हुआ 12-15 लेसुन चिला हुआ इन तीनों का हम पेस्ट बनाएंगे मैंने यहाँ पे दो बड़े टमाटर लिये हैं इसे काट लिया है इसका भी पेस्ट बनाएंगे एक बड़ी लाइची ले ले इससे ऐसे तोड़ ले दो सुखे लाल मिर्ज दो तेज पत्ता तेल हम यूज करेंगे 5-6 बड़े चमच मसालों में हमें चिये एक छोटा चमच जीरा तीन चौथाई छोटा चमच हल्दी पाउडर देट छोटे चमच लाल मिर्ज पाउडर आ आधी चोटी चमच जीरा पाउडर आधी चोटी चमच गरम मसाला और नमक हमेचिये स्वात के अनुसार एक तिहाई कप धन्या पत्ता ले लेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे ग्राइडिंग जार लेंगे और इसमें ये लहसुन अद्रक और प्यास तीनों को डाल देंगे इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और जार का ढखकन बंद करके हम इसे ब्लेंड कर लेंगे इसे एकदम थिक स्मूथ पेस्ट बनाए अगर जरूरत पड़े तो पानी थोड़ा बीच में आप डाल सकते हैं और यह हमारा पेस्ट तयार हो गया है तो इसे हम एक बाउल म निकाल दिया अब हम चलते हैं सेम ग्राइंडिंग जार में हम यह टमाटर डाल देंगे आप चाहें तो जार को वश कर ले और इसे हम बिना पानी के ब्लेंड करेंगे ध्यान रहे टमाटर को ब्लेंड करने में पानी नहीं यूज करना है और यह हमने दोनों पेस्ट को और यह तेल गरम हो चुका है तो मैंने यहाँ पर चिकन डाल दिया और इसे एक बार ऐसे मिक्स करें चिकन को हमें कम से कम 8-10 मिनट के लिए फ्राई कर लेना है गैस का फ्लेम मीडियम या फिर लो मीडियम रखें आप चाहें तो थोड़ा ज्यादा तेल यूज़ करें और अच्छाएगा और फिर इसे मिक्स कर दें अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे 8-10 मिनट तक फ्राई कर लेंगे इसे ढगे नहीं तो इसे बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे और आप देख सकते हैं चिकन का कलर जो है वो थोड़ा अच्छा आ गया है तो थोड़ा सव और पकाएं और ये टोटल 10 मिनट हो चुके हैं चिकन भी जो है हलका सा पग गया है तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ये हमने फ्रैइट चिकन को निकाल लिया है प्लेट में इसे अलग रख दें और सीम कडाही में हम क्या करेंगे कि वापस τेल डालेंगे तो यहाँ पर वापस तेल डालें आप चाहे तो कडाही को वाश कर सकते हैं मैंने सीम कडाही उस किया है तेल को हम अच्छी तरह गरम होने देंगे तेल से जब भाप निकलने लगे तब हम इसमें ये सुखी लाइची तेजपत्ता और ये लाल मिस डाल देंगे इन तीनों को हम मीडियम फ्लेम पे कुछ सेकेंड तक फ्राई करेंगे जैसे ही ये थोड़ा सपक चाहे तो हम इसमें ये जीरा डाल देंगे और जीरा को हम पकने देंगे गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखाया है अब हम गैस को कम कर देंगे क्योंकि हमें तेल में हल्दी और लाल मिस डालना है तो ये लाल मिस पाउडर डाल दे तीखा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा यूज़ करें हल्दी पाउडर डाल दे ध्यान रहे हल्दी और लालमिज पाउडर डालने से पहले गैस का फ्लेम लो रखें इसे मिला दिया मैंने अब हमने जो प्याज लैसो नद्रक का मसाला रखा है वो डाल देंगे मिला दे से गैस का फ्लेम अभी तक मैंने लोही रखा है और ये मैंने हल्दी और लालमिज में मिक्स कर दिया तो बाकी के मसाले भी हम यहीं पे डाल देंगे तो यहाँ पे यह जीरा पाउडर डाल दे धन्या पाउडर अगर आपके पास चिकन मसाला पाउडर है तो वो डाल देंगे उससे स्वाद और अच्छा आएगा और ये मिला दिया मैंने इसे अब हम पैन को कवर करके तीन से चार मिनट तक इसे लो मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे तो पैन को ढख दे और गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम कर दिया इसे पकने दे तीन चार मिनट बाद हम पैन का ढखका नटाएंगे इसे एक बार मिक्स करेंगे तो प्याज को हमने अच्छी तरह भून लिया है हमने इस रेसिपी में प्याज और टमाटर कच्छा यूज किया इसलिए इसे अच्छी तरह पकाएं मसालों को अब टमाटर का पेस्ट डाल दे मिला दे इसे अब हम वापस पैन को कवर करेंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे लो फ्लेम पे हम इस टमाटर और प्याज की पेस्ट को 4-5 मिनट तक और पकाएंगे पांच मिनट वाद मैंने पैन का ढगन अटाया और यह हमारा प्याज टमाटर का पेस्ट जो है वो अच्छी तरह भून चुका है अच्छी खुच्बू आ रही है इसे तो हम यहाँ पे यह जो चिकन फ्राइ करके रखें वो डाल देंगे मिला दे इसे नमक डाल देंगे स्वात के अनुसार अभी तक हमने नमक नहीं उसकिया इसमें मिला दे नमक को और यह मैंने नमक कर मसालो को चिकन में अच्छी तरह मिक्स कर दिया है अब हम पैन को कवर करके 12-14 मिनट तक इसे लो मीडियम फ्लिम पे पकाएंगे तो यह 12 मिनट बाद मैंने पैन का ढखकन अटाया इसे एक बार मिक्स करें तो अब हम इसमें पानी डालेंगे अगर आपको थीक ग्रेवी पसंद है तो पानी ना डालें यहाँ पे मैंने यादी ग्लास पानी यूज़ किया है यह देखे और अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो आप पानी एक ग्लास जालें मिला दे पानी को और ये पानी डालने के बाद वापस पैन को कवर करें और अगले 7-8 मिनट इसी low medium flame पे पकाएं 7-8 मिनट बाद पैन का धकन अटाएंगे इसे एक बार ऐसे mix करेंगे अब हम इसे चेक करेंगे कि चिकन जो है वो पका है या नहीं तो ऐसे फोक से चेक कर लें ये चिकन पक चुका है अगर ये नहीं पका है तो थोड़ी देर और पकाएं मैंने यहाँ पे गैस को आफ किया और गैस आफ करने के बाद यहाँ पे मैं गरम मसाला पाउडर डालूगी आप चाहें तो गैस आफ करने के पहले भी डाल सकते हैं मिला दे गरम मसाला को गरम मसाला डालने के बाद पैन को कवर करके हम इसे एक मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि गरम मसाला का जो टेस्ट है वो करी में आ जाए एक मिनट बाद मैंने पैन का धकन अटाया और यह हमारा चिकन जो है वो तियार हो चुका है तो लास्ट में हम क्या करेंगे इसमें कटा हुआ धन्या पत्ता डालेंगे मिला दे इसे और ये हमारा इजी चिकन करी तयार हो गया है आप देख सकते हैं सर्फ करने के लिए मैं इसे एक बाउल में निकाल दूगी और इसके उपर थोड़ा सा चाहे तो धन्या पत्ता चिड़क दे दिखने में अच्छा लगेगा और ये हमारा इजी चिकन करी तयार हो गया है आप इसे रोटी राइस के साथ सर्फ करें अगर आपको मेरे रेस्पे अच्छी लगेगी तो प्लीज आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन तेक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले